कितनी विकट सी स्थिति है, कितनी विकट सी परिस्थिति है कि हम सब अधिकांश लोग अधिकांश समय भौतिकता की चकाचौंध के वशीभूत होकर ही, भौतिकता की चकाचौंध में उलझ कर ही बिता देते हैं। दिन रात उसी भौतिकता की चकाचौंध के पीछे दौड़ते हुए, पीछे भागते हुए इस अमूल्य मानव जीवन को कौड़ियों के भाव बिता डालते हैं और कभी ये भी नहीं विचार कर पाते, ये भी नहीं सोच पाते कि हम किस ओर जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, क्या हमारा उद्देश्य है। कुछ भी बोध नहीं। ये कैसा जीवन है, ये कैसा छलावा से भरा हुआ जीवन है जो सत्य से, सच से सरोकार करने की इच्छा ही न रखे, जो सच से साक्षात्कार करने की प्रबल इच्छा ही न जगा सके, प्रबल इच्छा ही तैयार न कर सके। ऐसी स्थिति को तो आश्चर्यचकित होकर नहीं देखा जाए तो कैसे देखा जाए। यद्यपि कि सभी यही चाहते हैं कि यह अज्ञान का जाला हट जाए, अज्ञान का ये जाला, अज्ञान का यह तिमिर समाप्त हो जाए, पर हो भी तो कैसे? बिना प्रयास किए, बिना कोशिश किए। ना ना, ये संभव नहीं है। प्रकृति ने तो ऐसा नियम ही नहीं बनाया कि कोई भी परिणाम बिना प्रयास के ही मिल जाए। यदि बिना प्रयास के ही सभी परिणाम मिलने की प्रकृति की ये रूपरेखाएँ होती, नियम होते, तो भले ही इस बारे में सोचा जा सकता था, परंतु जो नियम नहीं है उसके बारे में कल्पना करना भी संभव नहीं है। और यदि जबरदस्ती ऐसी अपेक्षा की जाएगी, ऐसी आशा की जाएगी तो अनर्थ ही होगा। अनर्थ होकर किसी भी व्यक्ति का, अनर्थ करके किसी भी प्राणी का, किसी भी जीव का कल्याण नहीं हो सकता। भ्रमित होकर तो अपने जीवन को बर्बाद ही किया जा सकता है। जिन जिन ने अपने अंतर्मन के ज्ञान के चक्षुओं को प्रकाशित कर लिया, जिन जिन ने अपने ज्ञान के चक्षुओं को जागृत कर लिया, ज्ञान और अज्ञान के बीच के भेद को समझ लिया, अज्ञान का परित्याग करके, कुमार्गों का परित्याग करके, नकारात्मकताओं का परित्याग करके, पाप कर्मों का परित्याग करके, सकारात्मकताओं की ओर जो लोग बढ़ गए, गुणों की ओर बढ़ गए, सद्गुणों सत्कर्मों की ओर बढ़ गए, सदराहों की ओर बढ़ गए, सदचरित्रों की ओर बढ़ गए, जो सत्य को स्वीकार कर सके, न्याय को स्वीकार कर सके, धर्म, ईमानदारी, मानवता, शांति, अहिंसा, उदारता, निश्चलता, निर्मलता, पवित्रता, सरलता, सादगी आदि को स्वीकार कर सके, उन्हीं का जीवन अद्वितीय हो गया, उन्हीं का जीवन अद्भुत हो गया, उन्हीं का जीवन ऐतिहासिक हो गया। जिन जिन का ऐसा जीवन हुआ है, जिन जिन को ऐसा शुभ अवसर प्राप्त करने का सौभाग्य प्राप्त हो पाया, उन्हीं उन्हीं का जीवन तो अद्भुत हो गया, उन्हीं उन्हीं का जीवन तो अद्वितीय हो गया, उन्हीं उन्हीं का जीवन तो सुख से, आनंद से, ब्रह्मानंद से परिपूर्ण हो गया। उन्हीं के जीवन से तो अनेकों चीज़ें, अनेकों बातें, अनेकों विचारों को सीखने का अवसर तैयार हो पाया। ऐसे अवसर यदि आ जाएँ हमारे जीवन में, हम सच से खुद को जोड़ पाएँ तो हमारा जीवन अद्भुत हो सकता है, अद्वितीय हो सकता है, जिसका लाभ हमें तो प्राप्त होगा ही। युग युगों तक अगणित लोग इन राहों का अनुसरण करके लाभान्वित हो सकते हैं।